मित्रों, Kedarnath धाम, गंगोत्री, यमुनोत्री और बद्रीनाथ धाम जैसे तीर्थ स्थलों पर श्रद्धालुओं के साथ कोई ना कोई हर साल बड़ा हादसा होता नजर आ रहा है और हर साल कोई ना कोई दुर्घटना होती ही रहती है। इस बार 18 अक्टूबर दिन मंगलवार सन 2022 में एक बड़ा हादसा सामने आया है, जिसमें एक हेलीकॉप्टर उड़ान भरने के कुछ टाइम बाद ही क्रैश हो गया है और सारे के सारे श्रद्धालु उसमें मारे गए हैं, पायलट भी उसमें मारा गया है। जानिए पूरी जानकारी। मंगलवार को महाराष्ट्र, गुजरात और तमिलनाडु के 6 यात्रियों ने Kedarnath के दर्शन किए। दर्शन करने के बाद सभी को हेलीकॉप्टर से लौटना था। पूर्वाह्न लगभग 11:34 पर आर्यन कंपनी के हेलीकॉप्टर ने 6 यात्रियों को लेकर Kedarnath से वापसी गुप्तकाशी मस्ता के लिए उड़ान भरी, लेकिन गरुड़ चट्टी देवदर्शनी में घने कोहरे के बीच हेलीकॉप्टर के पायलट को सही दिशा नहीं दिखाई दी और 11:36 पर हेलीकॉप्टर अचानक पहाड़ी से टकरा गया और क्रैश होकर जमीन पर जा गिरा। हादसे में पायलट सहित सभी 7 यात्रियों की मौत हो गई। हेलीकॉप्टर 2 हिस्सों में टूट गया और एक हिस्सा धू धू करके जलने लगा। जिला आपदा प्रबंधन अधिकारी नंदन सिंह रजवार ने बताया कि हादसे में हेलीकॉप्टर के पायलट अनिल कुमार, जो कि 57 वर्षीय थे, निवासी महाराष्ट्र सहित यात्री उर्वी बरार 25 वर्षीय, कुर्ती बरार 30 वर्षीय व पूर्वा रामानुज 26 वर्षीय निवासी गुजरात, प्रेम कुमार भी 63 वर्षीय, सुजाता 56 और कला 60 वर्षीय निवासी तमिलनाडु की मौके पर ही मौत हो गई। बताया कि सभी शवों को रेस्क्यू कर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। Kedarnath में मौजूद प्रत्यक्षदर्शियों का कहना है कि खराब मौसम और घाटी में छाया घना कोहरा दुर्घटना का कारण बना है। बताया जा रहा है कि हेलीकॉप्टर के Kedarnath MI-26 helipad से मस्ता के लिए उड़ान भरने से पहले ही मौसम खराब होने लगा था। इसके बाद भी पायलट ने हेलीकॉप्टर उड़ान का जोखिम लिया। मौत से कुछ घंटे पहले ही बाबा Kedarnath के धाम में गुजरात की पूर्वा रामानुज, जो कि 26 वर्षीय थी, ने आखिरी सेल्फी ली थी, जो इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल भी हो रही है। मौके से कुछ घंटे पहले ही पोस्ट की गई तस्वीर को देखकर पूर्वा के परिजन, नाते रिश्तेदारों के साथ ही उसके दोस्त भी आहत हैं। आखिरी सेल्फी में पूर्वा के चेहरे की मुस्कुराहट भोले के दरबार में उसी खुशी को बयां कर रही है, लेकिन कौन जानता था कि उसके चेहरे पर यह मुस्कुराहट अब दोबारा नहीं दिखेगी।